वेलकम टू जुनूस किच्छन आज मैं रास के साथ खा सकते हैं एज ऐसाइड तिस कॉकॉनट चट्नी वह बना के दिखा रही हैं इसको हम लोग डाल जो रास होता है डाल रास के साथ सर्फ कर सकते हैं एज ऐसाइड दिस बहुत टेस्टी होता है और ये बनाना भी बहुत ही इजी है आप लोग ज़रूर ट्राइ कीजिएगा और ये चटनी बनाने के लिए क्या-क्या चाहिए देख लीजिए ड्राइड ग्राम जो रोस्टेड चाना दाल जो होता है उसको मैंने लिया है एक कप सुखी वही चाना दाल और पांच इसे अपना किसमल ठाट में PrayAuto कि लीजिए मैंने यिइन चानन देख दिया को मैंने चाहिए कि मड़कान ळाला के मैंने एक स्मूध पेस्ट बनानी बस उतनी ही चार चाहिए चाहिए ये चटनी बनाने के लिए और वाह–सल्ट इसको मैंने पनला सब्स्य अब्समल यियों ग्राइंडर में ढालके थोड़ा सा पानी दे दिया, थोड़ा सा ही पानी देना है, बहुत ज्यादा पानी नहीं देना है, एक्टम पेश्ट जिसे नहीं करना है, इसको पानी थोड़ा सा ही देना है, अभी मैं इसको एक बार चला के देख लूँगी, अगर मुझे और भी थ बहुत ज्यादा पानी नहीं होना और बहुत ज्यादा हर्ड भी नहीं होना है ऐसा ही उसका टिक्स्चर आना चाहिए यह आप लोग के साथ में कोई भी गेस आने से या फिर घर में भी कुछ अलग सा अचानक सखाने का मन करें तो बखा बना के देख सकते हैं बनाने के बाद कमेंज में लिक एगा के से लागा प्लोग को, बाइब बाइ